अब तमाम मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। माधव आनंद जी JDU का पक्ष रखेंगे, मृत्युंजय तिवारी जी आरजेडी का पक्ष रखेंगे और अजय आलोक जी एक पॉलिटिकल एनालिस्ट के तौर पर जुड़ रहे हैं। कुछ ही देर में सुशील मोदी भी हमारे साथ जुड़ेंगे। मैं आपके साथ माधव आनंद जी शुरुआत करना चाहती हूँ। संवेदनहीनता की कौन सी धरातल को आजकल नीतीश कुमार छू रहे हैं? ये महिलाओं के रोने की चीखें या आवाजें नहीं पहुंच रही उनके कानों तक। विधानसभा में अपने उस गढ़ में आप दूसरों पर चिल्लाइए, खूब चिल्लाइए, लेकिन पियोगे तो मरोगे। एक तो आप शराबबंदी लागू नहीं कर पा रहे हैं ठीक से, उल्टा आप जनता को कह रहे हैं कि पियोगे तो मरोगे। एक ऐसे वक्त पर जब लोगों के घरों में चिताएं जलाने के लिए तैयारियां हो रही हैं और ये सीएम साहब हैं मिस्टर आनंद। गोरख पांडे की कविता थी, समाजवाद बबुआ धीरे धीरे आई, हाथी पर आई, घोड़ा पर आई, अंग्रेजी बाजा बजा के आई।
अंजना जी बहुत
अब आपके हैं समाजवाद बबुआ, शराब पियबा तो जान जाई, ये कह के मुख्यमंत्री समझाएंगे। क्या मजाक है सर।
अंजना जी बहुत दुखद घटना घटित हुई है और इसको जस्टिफाई नहीं किया जा सकता है। घटना चाहे किसी भी तरह से घटित हो, एक भी व्यक्ति की जैसे मृत्यु हो, ये एक दुखद बात है। और मुझे लगता है कि पूरा सरकार जो है काफी संवेदनशील है। और जहां तक आदरणीय नीतीश कुमार जी की आपने बात कही, आदरणीय नीतीश कुमार जी ने, मैं समझा रहा हूं, आदरणीय मैं समझा रहा हूं, मैं समझा रहा हूं, मैं समझा रहा हूं।
नहीं, ये लाइन समझाइए, हाँ ये लाइन समझाइए, ये लाइन समझाइए, पियोगे तो मरोगे ही, समझाइए।
आदरणीय नीतीश कुमार जी के, के वक्तव्य जिस संदर्भ में था, उन्होंने शराबबंदी के बारे में बात कही कि जब सबको पता है कि अगर जो नकली शराब है उसको अगर पियोगे तो स्वाभाविक है उसका क्या परिणाम होता है वो सब जानते हैं। अगर कोई विषपान करता है तो विषपान का क्या परिणाम होता है ये हम सबको पता है। तो सरकार लगातार जागरूकता पैदा कर रही है और जागरूकता के साथ साथ पुलिस प्रशासन सब पूरी मुस्तैदी के साथ जो भी नेक्सेस है, देखिए नेक्सेस तो है, इसको आप भी जानती है, मैं भी जानता हूं।
मत कोशिश कीजिए माधव आनंद जी, ढक्कन लगाने की कोशिश मत कीजिए।
एक मिनट, एक मिनट अंजना जी, मैं पूरी बात कर लूं?
एक सेकंड सर, एक सेकंड, एक सेकंड।
नहीं,
ये सबको पता है कि शराब सेहत के लिए हानिकारक है, जो पीता है उसको भी पता है।
नहीं अंजना जी,
और क्या ये लोग जो पी रहे थे उनको पता था कि ये नकली शराब है? जानबूझ के इन्होंने जान जोखिम को डाला। ए बी लोगों को पता है, बताने के कई तरीके होते हैं। ये भी कह सकते थे कि शराब से लोगों को बचना चाहिए, लेकिन पियोगे तो मरोगे। अरे साहब, अर्थियां उठाई जा रही हैं इतने घरों में। कौन सी कौ, कौन सा नशा होता है सरकार का जो आपको ऐसी बात बोलने के लिए, मतलब तेजस्वी यादव ने भी बोला, उन्होंने गोपालगंज की याद दिलाई, तमाम बातें सही है अपनी जगह पर, लेकिन नीतीश बाबू कह रहे हैं कि पियोगे तो मरोगे।
मैंने
आप इसको मत डिफेंड कीजिए माधव जी, मत डिफेंड कीजिए। इस पे तो अनकंडीशनल अपॉलोजी बनती है, जनता के सामने सिर झुकाकर माफी मांगनी चाहिए ऐसे बयान पर।
आ, अंजना जी, अंजना जी देखिए आप सं,
उन परिवारों की सोचिए, उन बच्चों की सोचिए जिनके घर में अभी पिता की अर्थी उठ रही होगी।
अंजना जी
पियोगे तो मरोगे।
अंजना जी, आप भी संदर्भ समझती हैं कि आदरणीय नीतीश कुमार जी को आप भी बहुत अच्छी तरह जानती हैं कि वो किस तरह के व्यक्ति हैं, संवेदनशील व्यक्ति हैं और और जो शराबबंदी कानून लाना ही अपने आप में क्रांतिकारी कदम है। एक सीमित संसाधनों वाला प्रदेश होने के बावजूद अगर अपने रिवेन्यू को मार के अगर शराबबंदी जनहित में लाया गया, लोगों की मांग पे लाया गया, महिलाओं के जैसे मांग पे लाया गया और तमाम दलों ने, सत्ता पक्ष हो या विपक्ष, सबने एक स्वर से समर्थन किया। हम लोगों ने जो है मानव श्रृंखला लगाने का काम किया, विधानसभा में सभी दलों के नेता ने शपथ लेने का काम किया। आदरणीय नीतीश कुमार जी का गुस्सा जिसका जिक्र आप करेंगी आने वाले टाइम में, मुझे पता है वो भी आप क्वेश्चन पूछेंगी। देखिए, जब शराबबंदी है तो हम, मुझे लगता है कि जब तक सब लोग मन से इसका समर्थन नहीं करेंगे तब तक शराबबंदी 100% सफल नहीं हो सकता है। और सरकार की यही कोशिश है कि सब लोग समर्थन करें। जब विपक्ष के लोग, अभी बीजेपी विपक्ष में बैठी हुई है, क्या समीक्षा नहीं हुई है? जब हम लोग महागठबंधन बनाए उससे पहले भी समीक्षा हम लोग की हुई थी। ऐसा नहीं कि समीक्षा नहीं होती, हर कानून का समीक्षा होता है। और मैं तो अंजना जी, आप तो बहुत वरिष्ठ पत्रकार हैं, बहुत व्यक्तिगत रूप से मैं सम्मान करता हूं। एनसीआरबी का डेटा देखिए, बिहार की आज चर्चा हो रही है, होनी चाहिए और आपका अधिकार बनता है, क्यों नहीं होना चाहिए। लेकिन गुजरात में भी घटना घटित हुई है। एनसीआरबी का डेटा देख लीजिए, जो केंद्र सरकार ने लोकसभा में जैसे दो हजार उन्नीस जुलाई 2022 को दिया है कि सबसे ज्यादा घटनाएं जो यानी इलीगल यानी जो यानी जहरीली शराब पीने से जो मौतें हुई हैं वो हुई है कहां? एमपी में, कर्नाटका में, पंजाब में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश में। तो ऐसा नहीं है जहां शराबबंदी नहीं भी है वहां भी जहरीली शराब पीने से मौत हो रही है। मैं उसको जस्टिफाई नहीं कर रहा हूं। कानून बनाए जाते हैं लेकिन कानून का दुरुपयोग भी लोग करते हैं। यह सरकार की जरूर रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इसका जितना मिनिमम हो सके उसको जैसे किया जाए। अब एक बयान मैं आपके चैनल पे सुन रहा था निशिकांत दुबे जी का। निशिकांत दुबे जी ने, जो बीजेपी के नेता, उन्होंने क्या कहा कि उनको पता है कि उनके क्षेत्र के युवा इलीगल ढंग से शराब का सप्लाई बिहार में कर रहे हैं, एक एक बंदे को चिन्हित कर चुके हैं। आप देखिए तो जो ज्योग्राफिकल कंडीशन है बिहार का, उधर नेपाल है, उधर जो है झारखंड है, आपका वेस्ट बंगाल है, तो इस तमाम तरह की समस्याएं आती है। लेकिन हां, मैं उसको भी जस्टिफाई नहीं कर सकता हूं। सरकार पूरी तत्परता और पूरे तन मन धन से कोशिश कर रही है कि शराबबंदी जो है पूरी तरह सफल हो, लोगों की सेहत।
यही तो मैं माधव जी आपको तब से समझा रही थी कि आज कोशिश भी मत कीजिए, आज कोशिश भी मत कीजिए। एक बार तस्वीरें देखिए, ये तस्वीरें देखिए, इन परिवारों की हालत सोचिए सर, क्या है मतलब गरीब हुए तो इनकी जिंदगी की कोई कीमत ना हुई कि पियोगे तो मरोगे कह के मुख्यमंत्री निकल जाएंगे।
एक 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 जिंदगी कीमती है अंजना जी,
किसी ने अपने पिता को खोया है, किसी ने अपने पति को खोया है, किसी ने अपने बेटे को खोया है। आपको तो अनकंडीशनल माफी मांगनी चाहिए आज बिहार की जनता से। ऐसा कोई मुख्यमंत्री नहीं बोल सकता है ना, ना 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 सर, ये देखिए, ये दर्द देखिए, देखिए इस औरत को कैसे अपने बच्चे से या परिवार वाले से लिपट कर रो रही है।
एक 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 जिंदगी हम लोगों के लिए बहुमूल्य है, एक एक जिंदगी बहुमूल्य है हम लोगों के लिए अंजना जी।
उसके लिए तो कल्पना से परे है ना सर।
कि इस तरह से जहरीली शराब बिक रही है और जो भी रिश्तेदार है वो पी के मर जाएगा। मतलब एक सेंसिटिविटी होती है, ये सच है, ये इस पर मैं सवाल करूंगी।
एक एक ज़िंदगी अंजना जी बहुमूल्य है।
हमें इंतजार है कि कुछ ही देर में हमारे साथ तारकिशोर जी भी जुड़ेंगे, जो कि तारकिशोर प्रसाद पूर्व डिप्टी सीएम है बिहार के, बीजेपी का पक्ष उनसे जानेंगे, कई सवाल उनके लिए भी हैं, मैं दागूंगी। लेकिन आज आपको, आपकी पार्टी को, मुख्यमंत्री साहब को अनकंडीशनल अपॉलोजी मांगनी चाहिए। इस तरह की भाषा कोई मुख्यमंत्री नहीं इस्तेमाल कर सकता है कि पियोगे तो मरोगे। सबको पता है कि सेहत के लिए हानिकारक है और सबको इस बात का एहसास है।
नहीं अंजना जी,
ये this is this calls for unconditional apology sir. और आपको भी माधव जी, जब आप कैमरे से हटेंगे तो आप भी कहेंगे कि अंजना जी आज ठीक बात बोल रही थी, लेकिन मेरी नौकरी ने मुझे मजबूर किया कि मैं डिफेंड करूं इसको।
अ, अ,
आप भी इस बात को मानेंगे, इसलिए आपकी मजबूरी का सम्मान करते हुए मैं हट जाती हूं अब आपसे, आपकी मजबूरी का सम्मान करते हुए, क्योंकि मुझे पता है कि इससे आगे आपकी रेखा, लक्ष्मण रेखा आपको बोलने की इजाजत नहीं देगी।
अ, नहीं अंजना जी वो।